हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों ये हमारी html की पांचवी क्लास और इस क्लास में हम सीखने वाले हैं Marquee Tag. Marquee Tag की मदद से हम किसी भी Text को लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट, अप और डाउन आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए हम इस Video को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं विनय सिंह एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का aiyoit में। दोस्तों मार्क्यू टूल की मदद से हम किसी भी Text को Animate करके लेफ्ट से राइट कर सकता हूं, राइट से लेफ्ट कर सकता हूं, अप और डाउन कर सकता हूं। तो ये सारी चीजें मैं चलिए अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे करके एक एक आपको दिखाता हूं। तो दोस्तों हम आ जाते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन में। आप देख पा रहे हैं जो हमारी पिछली क्लास थी वो आपके सामने दिख रही है। पिछली क्लास में मैं आपको बताया था कैसे अपने अबाउट को दिखाना हो, कैसे किसी चीज के फुल फॉर्म को दिखाना है, कैसे लिंक को लगाना है, कैसे इमेज लगाना है, ये सारी चीजें मैं पिछली क्लास में आपको बताया था। अगर आप उन Video को नहीं देखे हैं तो इस Video के डिस्क्रिप्शन में वो चारों Video की लिंक है, आप जाके देख सकते हैं। वो चारों Video देखने के बाद से श्योर है कि आपको काफी मजा आने वाली इस Video में। तो चलिए हम आपको एक एक करके दिखाते हैं। तो हम मान लीजिए कि हम चाहते हैं कि यहाँ पर जो कोर्स का नाम लिखा है ये लेफ्ट से राइट की तरफ जाए। तो मैं क्या करूंगा कि अब यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको इसका आउटपुट दिखाऊं। मैं चला जाता हूं तो मैं सेव करके इसका आउटपुट दिखाता हूं। तो ये देखिए ऐसे दिख रहा है। मैं चाहता हूं कि ये जो हमारा कोर्स का नाम लिखा हुआ है या ये जो कोर्स लिखा हुआ है ये यहाँ से आपका मूव होते हुए होते हुए यहाँ तक चला जाए और ये जो एडीसीए कोर्स है राइट से लेफ्ट की तरह आ जाए। तो इसके लिए जो टैग यूज होता है वो होता है मार्क्यू, और इस टैग की मदद से हम Text को मूव कर सकते हैं। तो हम आ जाते हैं अपने कोड एडिटर के अंदर। यहाँ पे जो कोर्स लिखा है इसके आगे आ जाऊंगा और मैं यूज करूंगा मार्क्यू, और मैं यहाँ पे क्लोज करूंगा। तो जो मार्क्यू का क्लोज टैग होगा इसको मैं यहाँ से कंट्रोल एक्स करके कट करूंगा। इस कोर्स के बाद में मैं पेस्ट कर दूंगा। पेस्ट करने के बाद से मैं इसको कंट्रोल एस करके सेव कर लूंगा। और अब आप रिफ्रेश करके यहाँ पर आ जाइए, ब्राउजर में रिफ्रेश करिए। अब देखिए ये राइट से लेफ्ट की तरफ आ रहा है। अगर मैं चाहता हूँ कि आपका लेफ्ट से राइट की तरफ जाए तो मैं आ जाऊंगा अपने कोड एडिटर के अंदर और यहाँ पर मैं एक एट्रीब्यूट लगाऊंगा और डायरेक्शन के अंदर मैं लिखूंगा राइट और कंट्रोल एस करके सेव कर लूंगा। अब मैं यहाँ से जाकर रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हो कोर्स राइट से लेफ्ट की तरफ जा रहा है। मैं चाहता हूँ अप से डाउन हो तो मैं यूज करूंगा आपका अप और डाउन। अब मैं ये ट्रिपल सी को चाहता हूँ कि ऊपर से नीचे की तरफ आए, मतलब अप से डाउन हो, तो मैं जाऊंगा यहाँ पर, तो मैं यूज करूंगा Marquee Tag. जो क्लोज टैग होगा Marquee Tag का, इसको कंट्रोल एक्स करके कट करूंगा और यहां से कंट्रोल we करके पेस्ट कर लूंगा। और यहां पर मैं एक एट्रीब्यूट यूज करूंगा डायरेक्शन, उसके बाद से मैं यूज करूंगा डाउन। डाउन यूज करने के बाद से अब ये देखिए आपका ये जो हमारा ट्रिपल सी कोर्स है वो हमारा अप से डाउन होगा और वहीं तक होगा जहां तक मेरा कंटेंट है। उसके बाद से मैं चाहता हूं कि डाउन से अप हो, तो उसके लिए मैं एट्रीब्यूट के अंदर डायरेक्शन लिखूंगा और डायरेक्शन में मैं यूज करूंगा अप, तो मेरा नीचे से टेक्स्ट ऊपर जाएगा। तो आपको ये वीडियो और ये टैग काफी अच्छे से समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट करके हमें बताएं, मैं और अच्छे से इसको एक्सप्लेन करूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।